सोलन का सरकारी अस्टाल अपनी बधाली पर आंसू रो रहा है लेकिन उसके आंसू पोंचने वाला कोई नहीं है जिसके चलते रोगी सिर्मौड, शिमला और सोलन से अस्टाल का रुप करने लगे हैं लेकिन अस्टाल में रोगीं कुछ सुबधाएं न के बराबर मिर रही हैं CT scan की मिशीन काफी समय से खराब पड़ी है वही बड़े X-ray के मिशीन भी क्रीवन दो सालों से बंद पड़ी है ऐसे में जो गरीब रोगी दूरद्रार किशितरों से सस्ते इलाज के लिए यहां आते हैं उन्हें X-ray और CT scan करवाने के लिए निजी क्लिनिकों का रुप करना प अस्पिताल प्रशाशन न ये मांग परदेश सरकार के समक्ष रखी है गौरतलबे की सोलन जिला से पहले राजी विंदर स्वास्ते मंत्री रह चुके हैं और अब कसौली के विधाइक राजीव सैजल स्वास्ते मंत्री है शहरवासियों को उमीद थी कि सोलन में स्वास्ते हैं और उसके तुरू हम लोगों के एक्सरीज कर रहे हैं और सी यार कर रहे हैं कॉंप्रोइज, डरिजिग्राफि कर रहे हैं वो अस्वारा है वह कुछ एक तरह की एक्सरी जो बहुत ד라 में जाते है उसमें वहारे को घहराई में जाना परता है एक्सरीज करने के लिए वि सब्सक्राइब नहीं हो पा रहे हैं इसके लिए हमने गौर्मेंट मेने आते ही सेकंडे ही इसके बारे में सरकार से निवेदन किया है कि हमको यहां परत्री अंडड़ या फाइंड़ अमेका एक्सरी जन प्रांट जल से जल लगाया जाए ताकि जो लोगों को थोड़ी अवस चलेगी तो मैं देख रहा हूं कि 20 साल परानी यह मशीन है हमारे पास एक्से मशीन तो हम कई बार इसको ठीक करा चुके हैं अब जो मेकानिक्स हैं इसके जो टेक्निशन्स हैं उन्होंने भी अपने हाथ उठा दिये हैं कि यह मशीन अब और नहीं चल पाएगी क्योंकि बह का दियाए तक्रीबन जो हैएगी आथ आ ऄं वो हमारे पास सक побед सोटीष हो जाते हैं दिल में इसे विज्दध हो जाते हैं तो वह सो यह काँ पूरे द्यान में है यह चीज क्योंकि यह सब लोगों की सुविदा से जुड़े हैं इसलिए सरकार के भी संग्यान में रहता है और सरकार के पूरे एफट्स होते हैं कि इसको जल्दी से जल्दी लगाया जाए तो मैं ये भी कोशिश कर रहा हूं कि हमारे जो एक टीम है हमारी रॉक्टर्स की वो माननी है हमारे स्वास्तिय मंतर जी से इसमारे में बात करेंगे कि हमारे लोगों के सुधा के लिए ये जल्दी जल्दी इंस्टॉल को जाए है